आज की सेशन में में सिखरने जा रहे हैं कलास 10 का एक्सरसाइज 1.1 का कोस्टन नमर 1 यूकलीड विवाजन एल्गोरिथम से 135 और 225 का मौसव ग्यांट करते हैं पहले हमको क्या करना पड़ेगा भाग विदीश का 135 और 225 का मौसव हम ग्यांट करते हैं तो भाग विदीश करते हैं कि 225 बार में 225 में लगाते हैं एक बार में लगेगा दो बार में ज्यादा हो जाता है तो सेश मेरा 90 होड़ा है तो यूकलीड विवाजन एल्गोरिथम क्या पड़ में क्या काड़ा है A बरावर B Q पलस R जहां 0 से बरा होना चाहिए R और बरावर होना चाहिए R से भी बरा होना चाहिए B आप जानते हैं A क्या होता है B क्या होता है Q क्या होता है R क्या होता है हम लोग बच्मन में पड़े हैं कि भाज बरावर भाजव गुना भागफल जोर सेश तो A को मानना है भाज ये हो गया मेरा भाज और भाजव मानना है B और भागफल को मानना है Q और R क्या हो गया है सेश फ़ल हो गया तो वही बच्मन में पड़े हो गया है भाज बरावर भाज बरावर भाज बरावर भाजव गुना भाजव गुना भागफल जोर सेश ये वला फर्मुला ही इसको मानना है A B Q पलस R सेम वही फर्मुला ये क्लीर विवाजनी अलगोरिथम ने दिया अब एक उकी इसको मानना है दो सब पत्तिस तो दो सब पत्तिस परावर क्या हो जाएगा एक सब पैतिस गुना एक पलस नगज़ है लेकिन इसमें एक बाद यह है कि जब तक जीरो आर जो है जीरो नहीं होना चाहिए तब तक यह सब नहीं निकलता है यहां देख रहे हैं आर जीरो नहीं निकला तो एक बार और हमको क्या करना परेगा अब लगाना है हमको यह दोनों में जो दिखा इदार उसमें लगाना एक सब पैतिस मेरा भाज है भाजक है एक सब पैतिस मेरा भाजक है तो एक सब पैतिस में अब हमको लगाना है भाज किस से लगाना है सेस्पल से नब्य गुना अब करते हैं फिर से एक बार नब्य से ल नब्यम हमको लगाना है किस से 45 से तो नब्यम हमको 45 से लगाना है तो कितना मर्द में लगेगा? दो बार में लग जाता है 90 कट गया historiesफल देख रहे हैं यहां 0 निकल गया 45 गुना 2 बरावर 0 कर देते हैं तो मेरा 90 निकल जा रहा है जैसे 8 जिरो निकला बदाई हो आपके अंसर निकल गया यहां क्या जाएगा? मौसव बरावर मौसव बरावर जो मेरा भाजक है वही मेरा एंसर होता है जो मेरा भाजक है वही मेरा एंसर होता है तो 45 इसका मौसव निकल गए तो same to same इसी से हमको समझना है उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और दोस्तों के साथ सेयर करें, लाइक करें, सेयर करें, सब्सक्राइब करें